VVR classes में आपका हार्दिक स्वागत है। मैं अमनजीत सिंह आज फिर आपके समक्ष एक करंट अफेयर की बहुत ही धांसू क्लास लेकर आ गया हूं। तो भाई पहले वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, शेयर कीजिएगा भाई, वीडियो पहले शेयर कीजिए। अगर अच्छी लगे तो लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताएं। ठीक है भाई, चैनल को सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें भाई। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं हम आज की अपनी क्लास। देखिए स्क्रीन पर, आपकी स्क्रीन पर पहला क्वेश्चन है, पुलिस संगठनों के नवीनतम रिपोर्ट के अनुसार निम्नलिखित में किस राज्य में पुलिस बल सबसे अधिक है? ठीक है भैया, तो इसमें पूछा गया है किस राज्य में पुलिस बल सबसे अधिक है। तो भैया मैं ये ऑप्शन नंबर ए की बात करूंगा, महाराष्ट्र राज्य में पुलिस बल सबसे अधिक है। किसके अनुसार है भैया? पुलिस संगठन की नवीनतम रिपोर्ट के अनुसार है। ठीक है भैया, अब बात कर लेते हैं, थोड़ी इसकी जानकारी ले लेते हैं। इसको आप कॉपी में नोट कर लीजिएगा, बहुत महत्वपूर्ण जानकारी है भैया। ये बीपीआरडी जारी करता है। ठीक है, कौन रिपोर्ट जारी करता है? ये बीपीआरडी जारी करता है। बीपीआरडी का मतलब है पुलिस अनुसंधान एवं विकास ब्यूरो। ठीक है भैया, पुलिस अनुसंधान एवं विकास ब्यूरो, यह जो है 28 अगस्त 1970 को इसकी स्थापना हुई थी। कब हुई थी भाई? 28 अगस्त 1970 को। कुल स्वीकृत संख्या थी भाई इसमें, जो हमारी पुलिस बल है इसमें कुल कुल स्वीकृत संख्या है छब्बीस लाख तेईस हज़ार दो सौ पच्चीस है भाई। ठीक है, और रिक्तियां हैं, जो कुल रिक्तियां हैं भैया पुलिस बल में, वह है पाँच लाख इकतीस हज़ार सात सौ सैंतीस। ठीक है, इतनी स्वीकृत है भैया छब्बीस लाख और रिक्तियां हैं पाँच लाख इकतीस हज़ार। ठीक है भाई, और 2019 में वीवीआईपी ड्यूटी पर हमारे छियासठ हज़ार से अधिक जो है पुलिसकर्मी लगाए गए थे भैया। कहाँ? वीवीआईपी ड्यूटी पर। और पुलिस देश के, जो महिला देश की कुल पुलिस ताकत का सिर्फ भाई दस पॉइंट तीस प्रतिशत हिस्सा है। अर्थात मैं कह सकता हूँ हमारे देश की महिलाओं का पुलिस बल में कुल दस पॉइंट थ्री जीरो परसेंट हिस्सा है। ठीक है, इस चीज़ को आप नोट कर लीजिएगा। ये जो है सीएपीएफ के लिए स्वीकृत शक्ति, ये सीएपीएफ जो है भैया केंद्रीय पुलिस बल जो होता है आपका, जितनी भी आपकी केंद्र में पुलिस होती हैं, जैसे सीआरपीएफ, बीएसएफ हो गई, आईटीबीपी हो गई भैया, उसकी अगर बात करें तो इसमें जो है ग्यारह हज़ार सॉरी ग्यारह हज़ार नहीं ग्यारह लाख नौ हज़ार पाँच सौ ग्यारह संख्या है। ठीक है भाई, अगर महिलाओं की इसमें हम बात करेंगे तो भाई महिलाओं की इसमें दो पॉइंट नौ प्रतिशत हैं। किसने? दो पॉइंट नौ प्रतिशत महिला हैं। किनमें जो ये अपनी सी ए पी एफ बोलते हैं इनको R R P F, I T B P और बी एस एफ, इसमें भाई दो पॉइंट नौ प्रतिशत महिलाएं हैं। और अगर बात करते हैं भाई भारत में, भारत में कुल सोलह हज़ार नौ सौ पचानवे पुलिस स्टेशन है भाई। ठीक है, कितने हैं? सोलह हज़ार नौ सौ पचानवे पुलिस स्टेशन है। इसमें क्या है भैया? तिरसठ कमिश्नरी है। कितनी है भैया कमिश्नरी? तिरसठ कमिश्नरी हैं। पूरे भारत में तिरसठ कमिश्नरी हैं अब तक। और भैया अगर बात करेंगे हम महानिदेशक कौन है भाई इसके, इसके महानिदेशक हैं भैया प्रीवियस के कौमुदी। कौन है? प्रीवियस के कौमुदी, जो ये गृह मंत्रालय के अधीन आता है। किसके अधीन आता है भाई? यह गृह मंत्रालय के अधीन आता है। ठीक है भाई, इस चीज़ को आप अच्छे से देख लीजिएगा। ओके, अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं हम, क्वेश्चन नंबर दो। अगर भाई क्वेश्चन अच्छे लग रहे हो, क्लास अच्छी लग रही हो तो भाई वीडियो ज़रूर शेयर कीजिएगा और वीडियो के लास्ट तक बने रहें। इससे भी अच्छे कंटेंट के साथ आज मैं आपके समक्ष उपस्थित हुआ हूँ। ठीक है भाई, बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर दो की। चौदह वर्षीय लियोनी मेंडोको के सड़सठवें ग्रैंड मास्टर बने हैं, वह किस राज्य के हैं? जो चौदह वर्षीय लियोनी मेंडोको हैं वह किस राज्य के हैं जो सड़सठवें ग्रैंड मास्टर बने हैं? क्वेश्चन कह रहा है। तो भैया गोवा है, गुजरात है और केरल है, उत्तराखंड है। तो भैया इसमें ऑप्शन नंबर ए जो है ये आपका गोवा। ये भैया कहाँ के हैं? गोवा के हैं। ठीक है भैया, कहाँ के हैं? गोवा के हैं। अगर हम बात करेंगे इसकी डिटेल की तो भैया चेस को ही शतरंज कहा जाता है। ठीक है भाई, किसको? चेस को ही शतरंज कहा जाता है। इसमें चौंसठ खाने होते हैं भाई। ठीक है, कितने खाने होते हैं? चौंसठ खाने होते हैं। कितने खाने होते हैं भाई? चौंसठ खाने होते हैं। और अगर हम <clears throat> प्रथम ग्रैंड मास्टर की बात करें तो इसमें प्रथम ग्रैंड मास्टर जो है भैया हमारे कौन थे? विश्वनाथ आनंद। कब थे, मतलब कब मिला था इन्हें? ये थे भैया उन्नीस सौ इक्यानवे बयानवे में। ठीक है भैया, अगर हम प्रथम महिला की बात करें भैया, प्रथम महिला थी हमारी सुब्रमण्यम विजय लक्ष्मी। ठीक है भैया, प्रथम महिला थी हमारी सुब्रमण्यम विजय लक्ष्मी। इस चीज़ को आप अच्छे से नोट कर लीजिएगा कहीं कॉपी में। और सबसे युवा ग्रैंड मास्टर पूछ लेता है, अभी पीछे पेपर हुआ था एनटीपीसी का, उसमें क्वेश्चन आया था सबसे युवा ग्रैंड मास्टर कौन है भैया? सबसे युवा ग्रैंड मास्टर है भैया हमारे कौन है बताओ? डी मुकेश। कौन है भैया? डी मुकेश। भारत में कुल जो है सड़सठ कितने हैं भैया? भारत में कुल सड़सठ ने ये है ग्रैंड स्लैम जीता है अब तक भैया। ठीक है, लियोन मेंडुका जो हमारे ये जीतने वाली हैं लास्ट सड़सठवीं कौन है भैया हमारी? लियोन मेंडोंका। ठीक है, इस चीज़ को आप अच्छे से नोट कर लीजिएगा। जो सड़सठवीं है भैया ये लियोन मेंडोंका सड़सठवीं है, गोवा की रहने वाली हैं। चेस को शतरंज कहा जाता है, इसमें चौसठ खाने होते हैं। प्रथम ग्रैंड मास्टर विश्वनाथ आनंद है भैया इसमें। और अगर बात करेंगे प्रथम महिला की, सुब्रमण्यम विजय लक्ष्मी है भैया। सबसे युवा ग्रैंड मास्टर हैं डी मुकेश। ठीक है भैया, इसकी होगी पूरी की पूरी डिटेल। तो एक क्वेश्चन में से अच्छे खासे आपको देखने को पाँच से सात क्वेश्चन देखने को मिल रहे हैं। ठीक है, बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर तीन की। किसकी? क्वेश्चन नंबर तीन है भैया, अंतर्राष्ट्रीय उड़ीसा, कौन सा? अंतर्राष्ट्रीय उड़ीसा नृत्य महोत्सव 2020 कहाँ आयोजित किया गया? बताओ भाई, अंतर्राष्ट्रीय उड़ीसा नृत्य महोत्सव 2020 कहाँ आयोजित किया गया? देखिएगा मैं आपको बताता हूँ। ये पहला ऑप्शन है कटक भैया, कोणार्क, और जो है ये आपका बालासोर, कौन? बालासोर। और डी वाला ऑप्शन आपका भुवनेश्वर। तो भाई भुवनेश्वर में यह आयोजित किया गया, क्या आयोजित किया गया भाई आपका? भुवनेश्वर में अंतर्राष्ट्रीय उड़ीसा नृत्य महोत्सव 2020 का आयोजन कहाँ पर किया गया भैया? भुवनेश्वर में किया गया। उड़ीसा नृत्य महोत्सव का आयोजन भुवनेश्वर में किया गया। ठीक है भैया, किसने आयोजित कराया था भैया ये? ये आपका आयोजित कराया था गुरु कालू चरण ने। किसने? गुरु कालू चरण ने। ठीक है, उड़ीसा का जो नृत्य है वह है भैया उड़ीसी। ठीक है, इस चीज को आप अच्छे से नोट कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर चार की अगर हम बात करेंगे भैया, क्वेश्चन नंबर चार हमारी स्क्रीन पर है, सभी बताओ इसका आंसर क्या है। बड़ों के किस राज्य के आधारिक भाषा, मतलब बोडो, बोडो को किस राज्य की आधारिक आधिकारिक भाषा बनाने के लिए विधेयक को मंजूरी दी है? तो भैया इसमें ऑप्शन है ए जम्मू और कश्मीर, असम, नागालैंड और मध्य प्रदेश। तो भैया अगर हम इसमें बी वाले ऑप्शन की अगर बात करते हैं, कौन से वाले की? बी वाले ऑप्शन की अगर हम बात करते हैं असम, तो भैया बोडो, बोडो जो है असम राज्य की आधिकारिक भाषा बनाने के विधेयक को मंजूरी दी है। अभी इसमें क्या है, बिल पास हुआ है, कौन से राज्य में? असम राज्य में। क्या इसको जो है बोडो भाषा को भी इसकी आधिकारिक भाषा बना दिया गया है। ठीक है भैया, इस चीज़ को आप ध्यान कर रख लीजिएगा भैया। इसकी कुछ जानकारी मैं आपको बताने देना चाहता हूँ। असम की जो राजधानी है भाई हमारी, असम की राजधानी को है भैया दिसपुर। क्या है भैया? दिसपुर। सबसे बड़ा शहर है असम में गुवाहाटी। कौन सा है भैया? गुवाहाटी। राज्यपाल कौन है भाई यहाँ के? राज्यपाल है भाई यहाँ के जगदीश मुखी। ठीक है, असम के जो राज्यपाल हैं वह हैं जगदीश मुखी।
और अगर मैं बात करूंगा मुख्यमंत्री की, तो भैया यहाँ के मुख्यमंत्री हैं सर्बानंद सोनोवाल। कौन है भैया? सर्बानंद सोनोवाल। ठीक है, इस चीज़ को अच्छे से नोट कर लीजिएगा, बहुत ही रोचक जानकारी है। असम की राजधानी क्या है? दिसपुर। सबसे बड़ा शहर है गुवाहाटी और राज्यपाल है इसमें हमारे जगदीश मुखी, मुख्यमंत्री हैं सर्बानंद सोनोवाल। ठीक है भाई, इसकी और जानकारी, विधानमंडल की सीट है भैया इसमें 126। कितनी है भैया असम में? 126। ठीक है, इस चीज़ को आप अच्छे से नोट कर लीजिएगा। असम में विधानमंडल की कुछ सीट भैया 126 है और राज्यसभा की जो सीट है भैया वो है हमारी सात। कितनी है भैया? सात राज्यसभा की सीट है। पूछ सकता है कि असम में राज्यसभा की सीटों की संख्या कितनी है, तो भैया बताना सात। और अगर लोकसभा की सीट की बात करें तो भैया लोकसभा की जो सीट है वह है चौदह। कितनी है भैया? चौदह सीट है। काजीरंगा नेशनल पार्क भी हमारा यहाँ पर पड़ता है। कहाँ पर भैया? असम में। काजीरंगा नेशनल पार्क भी भैया हमारा असम में ही पड़ता है। और लोक नृत्य यहाँ का भैया लोक नृत्य है, बहुत पेपरों में पूछा जाने वाला है क्वेश्चन है। असम का भाई बोले बिहू लोक नृत्य कहाँ का है, तो भैया ये हमारा असम का है। ध्यान रखना इस चीज़ को। लोकसभा सीट चौदह है और राज्यसभा सीट है इसमें सात। ठीक है भैया, काजीरंगा नेशनल पार्क भी हमारा असम में स्थित है। ठीक है, इस चीज़ को आप अच्छे से नोट करो। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच की। तो भैया क्वेश्चन नंबर पाँच आपकी स्क्रीन पर आपके सामने है। इसरो चेयरमैन के से के सिवान का कार्यकाल कितने वर्ष बढ़ा दिया गया है? तो भैया इसरो के जो चेयरमैन है हमारे के सिवान, उनका कार्यकाल बढ़ाया गया है। वह कितने वर्ष बढ़ाया गया है भैया बताओ? एक वर्ष, दो वर्ष, चार वर्ष और तीन वर्ष। बताओ भाई कितने वर्ष बढ़ाया गया है? तो भैया इसरो के चेयरमैन के सिवान जो है उनका कार्यकाल कितना बढ़ाया गया है भैया? एक वर्ष। कितना? एक वर्ष। ठीक है, इस चीज को आप अच्छे से ध्यान रखना। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन है। ठीक है भैया, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन के कौन है भैया अध्यक्ष? हमारे के सिवान हैं। और स्थापित भैया कब हुआ था? यह पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को स्थापित हुआ था। मुख्यालय भैया इसका बेंगलुरु में है। किसका? कहाँ पर है भैया मुख्यालय इसका? बेंगलुरु में है। किसका मुख्यालय की बात कर रहे हैं भैया हम? जो ये है इसरो चेयरमैन जो है ये हमारे भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान का मुख्यालय बेंगलुरु में है। ठीक है भैया, और संस्थापक कौन थे भैया इसके? संस्थापक के भाई भाई आपके विक्रम साराभाई। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है। विक्रम साराभाई कौन थे? क्वेश्चन में पूछ सकता है। विक्रम साराभाई भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन के संस्थापक थे भैया आपके विक्रम साराभाई। ठीक है भाई, इतनी जानकारी समझ में आ गई होगी। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर छह की। क्वेश्चन नंबर छह हमारी स्क्रीन पर कह रहा है, सात मई 2021 को, सात मई 2021 को किसने चौथी बार पांडुचेरी संघ शासित प्रदेश के मुख्यमंत्री पद की शपथ ली है? सात मई 2021 को किसने चौथी बार पांडुचेरी संघ शासित प्रदेश मुख्यमंत्री पद की शपथ ली है? ठीक है भैया, इस चीज को अच्छे से देखिए। बात कर लेते हैं हम एन रंगास्वामी की और सब नींद सोनोवाल की, एम के स्टालिन की, एन के पलानीस्वामी की। तो भाई इसमें जो हमारा ऑप्शन नंबर ए है, कौन सा भैया? Option number A N Rangaswamy. ये एन रंगास्वामी भाई हमारे पांडुचेरी के मुख्यमंत्री हैं। कि कब इन्होंने कब शपथ ली भैया? सात मई 2021 को चौथी बार पांडुचेरी संघ शासित प्रदेश के मुख्यमंत्री बने हैं। कौन? एन रंगास्वामी। ठीक है, इस चीज को अच्छे से नोट करो। बात कर लेते हैं हाल ही में चर्चा में म्यूकरमाइकोसिस क्या है? भाई बताओ, हाल ही में चर्चा में है ये म्यूकरमाइकोसिस क्या है? तो मैं इसकी अगर बात करूंगा तो भैया ये कोरोना की एक वैक्सीन है, एक परमाणु पनडुब्बी है और सोप की प्रजाति है, एक फंगस इन्फेक्शन है। तो भैया ये क्या है हमारी एक फंगस इन्फेक्शन है। ठीक है भाई, आगे चल के इसके बारे में बात करते हैं क्वेश्चन नंबर आठ की। हाल ही में केरल में, हाल ही में केरल में क्वेश्चन ध्यान से पढ़िए, कलारीपट्टू अकादमी स्थापित की जा रही है, वह क्या है? ये कलारीपट्टू जो है भैया, इसके बारे में क्वेश्चन में पूछा गया है, वह यह है क्या, कहाँ पर स्थापित की जा रही है, क्वेश्चन बन गया। तो भैया ये हमारी केरल में स्थापित की जा रही है। तो ऑप्शन है भैया इसके अंदर, पहला ऑप्शन है शास्त्रीय नृत्य है भैया, प्राचीन रामलीला मंचन है, प्राचीन नृत्य है भैया, और भैया आपका चौथा ऑप्शन है प्राचीन युद्ध शैली। तो भाई आपका जो ये चौथा ऑप्शन है बिल्कुल राइट हो जाएगा आपका, प्राचीन युद्ध शैली है। ठीक है भाई, प्राचीन युद्ध शैली है। हाल ही में केरल के कलारीपट्टू अकादमी स्थापित की जा रही है। कलारीपट्टू है क्या भैया? ये भैया प्राचीन युद्ध शैली है। ठीक है, इस चीज को आप ध्यान रख लीजिएगा, प्राचीन युद्ध शैली है। क्वेश्चन नंबर नौ की अगर बात करेंगे हम, क्वेश्चन नंबर नौ कह रहा है हाल ही में किस राज्य में देश के पहले फायर पार्क का उद्घाटन किया गया है? वह कौन सा राज्य है जिसमें क्या भैया देश का पहला फायर पार्क, फायर पार्क उद्घाटन किया गया है? तो मैं बात कर लेता हूँ उड़ीसा। उड़ीसा भैया, उत्तराखंड, गुजरात या आपका सॉरी पश्चिम बंगाल, उत्तराखंड, गुजरात, उड़ीसा। तो अगर इसकी मैं आंसर की बात करूंगा भैया तो इसका जो आंसर होगा आपका डी वाला होगा। कौन सा? उड़ीसा में। उड़ीसा में क्या करा गया भैया? देश का पहला फायर पार्क का उद्घाटन कहाँ किया गया है? उड़ीसा में। इस चीज़ को भाई पेपर में पूछ सकता है, क्वेश्चन अच्छा है।
सारे क्वेश्चन नोट करते रहिएगा, कोई भी क्वेश्चन को हल्के में ना लें भाई, बहुत ही मेहनत से क्वेश्चन बनाए जा रहे हैं, इस चीज़ को आप अच्छे से समझिए। पढ़ने में भी आपको पता चल रहा होगा कि यहाँ क्वेश्चन किस लेवल के हैं। ठीक है भाई, जो आने वाली आगामी परीक्षा आपकी है, किसी भी परीक्षा में भी ये क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो भैया क्वेश्चन नंबर 10 आगे हम बात करेंगे, ये आईसीआईसी क्रिकेट वर्ल्ड कप जो है भैया 2019, थोड़ी सी जानकारी इसके बारे में बता देता हूँ। 2019 में इंग्लैंड ने आयोजित किया था। कहाँ? 2019 में इंग्लैंड ने इसको आयोजन किया था। और भैया अगर क्वेश्चन में पूछ पूछ सकता है आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप 2023 कौन लॉन्च करेगा या फिर कहाँ कौन इसका आयोजन करेगा, तो भाई वह अपना इंडिया करेगा। ठीक है भाई, 2023 में इसको कौन करेगा? इंडिया करेगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 11 की हम बात कर लेते हैं। खाली में किस राज्य, हाल ही में, सॉरी ये हाल ही है, हाल ही में किस राज्य मुख्यमंत्री ने ड्रैगन फ्रूट का नाम बदलकर कमलम कर दिया है? ठीक है भाई, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने ड्रैगन फ्रूट का नाम बदलकर कमलम कर दिया है? तो भाई इसका जो ऑप्शन है गुजरात, उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश और मध्य प्रदेश। तो भाई इसका जो सही ऑप्शन है आपका वह है गुजरात। गुजरात ने क्या किया है भैया, ड्रैगन फ्रूट का नाम बदलकर कमलम कर दिया है। ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। सबसे लंबी तटीय सीमा वाला राज्य भी भैया हमारा कौन सा है? गुजरात है। देखिए ऊपर वाले क्वेश्चन से मैंने ये क्वेश्चन और बनाया, सबसे लंबी तटीय सीमा वाला राज्य हमारा गुजरात है भाई। ठीक है, बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। हाल ही में जारी ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स 2021 में भारत की कौन सा स्थान था? भैया 2021 में ग्लोबल पावर इंडेक्स में भारत का कौन सा स्थान है? तो भाई बताओ, पहले पर कौन है भैया? पहले, दूसरे और तीसरे पर, तीनों के चारों के चारों बताओ भाई, कमेंट करो करो यार, कमेंट कमेंट नहीं करते आप लोग। बताओ भैया, पहले पर है भैया हमारा अमेरिका। कौन है भैया? अमेरिका। दूसरे पर है भैया हमारा रूस। कौन? रूस। पहले पर अमेरिका है और दूसरे पर रूस है, तीसरे पर है भैया चाइना, चीन कह सकते हैं, और चौथा जो स्थान है भैया हमारा भारत का है। ये क्या कह रहा है, इसमें क्या होता है भैया, सेना की ताकत के बारे में बता रहा है, कौन से देश की सेना की ताकत सबसे मतलब सबसे अधिक है। तो मैं अगर भारत की हम इसमें बात करेंगे भैया, हाल ही में जारी ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स 2021 में भारत का कौन सा स्थान है? तो भैया इसमें चौथा स्थान है भारत का, और अमेरिका का भैया पहला स्थान है, और रूस का भैया इसमें आपका दूसरा स्थान है, और तीसरा स्थान आपका किसका है? चाइना का। ठीक है, इस चीज़ को अच्छे से नोट कर लीजिएगा। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह की। क्वेश्चन नंबर तेरह हमारी स्क्रीन पर है भैया।
क्वेश्चन नंबर तेरह कह रहा है, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना में वाणिज्य तथा बागवानी फसलों के लिए किसान द्वारा भुगतान की जाने वाली प्रीमियम राशि कितनी निर्धारित की गई है? तो भैया वाणिज्य तथा बागवानी फसलों के लिए जो राशि, प्रीमियम राशि है वह कितनी निर्धारित की गई है भाई, इसमें बात करेंगे हम। ऑप्शन ए है हमारा प्रीमियम राशि का दो परसेंट, प्रीमियम राशि का तीन परसेंट, प्रीमियम राशि का पाँच परसेंट और भैया ऑप्शन नंबर डी प्रीमियम राशि का छः परसेंट। तो मैं भैया अगर इसकी बात करूंगा तो इसकी जो मैं बात करूंगा प्रीमियम राशि का पाँच परसेंट, इसका जो सही आंसर है आपका प्रीमियम राशि का पाँच परसेंट जो है आपका रबी की फसल के लिए यह निर्धारित की गई है। ठीक है, ये रहा आपका रबी की फसल के लिए निर्धारित वाणिज्य बागवानों के द्वारा भुगतान किए जाने वाली कितनी निर्धारित की गई है भैया, पाँच परसेंट। ठीक है भैया, अगर मैं अगले क्वेश्चन की बात करता हूँ, आपका जो अगला क्वेश्चन है वह है भैया रबी की फसल के लिए हमारा वन पॉइंट फाइव परसेंट और भैया खरीद खरीफ के लिए हमारा टू परसेंट। ठीक है, क्वेश्चन नंबर चौदह की अगर मैं बात करूंगा, भारत के किन दो शहरों के बीच देश की पहली एयर टैक्सी सेवा शुरू की जा रही है? भारत के किन दो शहरों के बीच देश की पहली एयर टैक्सी सेवा शुरू की जा रही है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है भाई। हिसार और चंडीगढ़, मुंबई और विशाखापट्टनम के बीच, देवावाली और दानापुर के बीच, मुंबई और ठाणे के बीच। तो भाई इसका जो सही ऑप्शन है आपका हिसार और चंडीगढ़। कहाँ? हिसार और चंडीगढ़ के बीच क्या की जा रही है भैया? भारत की मतलब ये है पहली एयर टैक्सी शुरू की जा रही है। कौन सी पहली एयर टैक्सी कहाँ शुरू की जा रही है भैया? हिसार और चंडीगढ़ के बीच। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए जो है हमारा सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह की अगर हम बात करेंगे भैया, हाल ही में किसने महिला टी ट्वेंटी क्रिकेट का सबसे तेज शतक लगाया है भैया? ये एलिसा बेरी है, मिताली राज है, सेफी डिवाइन है और चौथा ऑप्शन है भैया हमारा हरमनप्रीत है। कौन सा? हरमनप्रीत। तो भैया बताओ महिला टी ट्वेंटी क्रिकेट सबसे तेज शतक किसने लगाया है? तो भाई ये जो है हमारी सेफी डिवाइन। कौन सी भैया? सेफी डिवाइन जो है इन्होंने हाल ही में महिला टी ट्वेंटी सबसे तेज शतक लगाया है। कहाँ की हैं ये? ये हैं भैया आपकी इंग्लैंड की। कहाँ की हैं भैया? इंग्लैंड की। ठीक है, नहीं ये न्यूजीलैंड की, सॉरी भाई, कहाँ की है भाई? सेफी डिवाइन आपकी न्यूजीलैंड की रहने वाली हैं। ठीक है, आपके क्वेश्चन सारे समाप्त हो चुके हैं भैया। कितने क्वेश्चन थे आपके आज की क्लास में? आपके पंद्रह क्वेश्चन थे भाई। पंद्रह क्वेश्चन ये देखने में लग रहे थे, लेकिन भाई जो मैंने करवाए हैं ये आपको चालीस से पचास क्वेश्चन आपको यहाँ पर करवा दिए। पंद्रह क्वेश्चनों में से मैंने आपको हर ऑप्शन का आपको कुछ ना कुछ कनेक्ट करके कहीं से ना कहीं से बताया है भाई। तो इसलिए आपको आशा करता हूँ यह क्लास अच्छी लगी होगी, पसंद आई होगी। और जो ये क्वेश्चन है भाई बहुत ही अच्छा कंटेंट आपको दिया जा रहा है, आप इसको हल्के में ना लें, ठीक है भाई। और प्लीज़ रिक्वेस्ट करता हूँ भाई, अगर वीडियो अच्छी लग रही है भाई तो हमारे चैनल को भाई शेयर करो और सब्सक्राइब करो। ये आपका ही परिवार है भाई, इसको आप जैसा चाहोगे वैसा हो जाएगा। अगर आप चाहोगे कि हाँ हमारा परिवार और अच्छा हो जाए तो भाई आपको और अच्छी टीम से भी हम मुलाकात कराने वाले हैं। आज हम आपको और मतलब मैं कह सकता हूँ अभी तक क्लास नहीं डली है, कुछ क्लासें अभी रह रही हैं, जैसे कि आपकी बहुत सी क्लासें अभी तक नहीं डल पाई, उनका भी डालने का प्रबंध किया जा रहा है, ठीक है भाई। तो इस चीज़ को आप तभी जब आप हमारा भाई सपोर्ट करेंगे तभी हम कुछ कर पाएंगे, नहीं तो भैया हम क्या फ़ायदा ऐसे हमारा भी सब कुछ बिक जाएगा, ठीक है। सब कुछ छोड़ छाड़ कर यार आपके लिए इतनी मेहनत कर रहे हैं, फिर भी आप लोग जो है चैनल को भाई सब्सक्राइब नहीं कर रहे, तो भाई क्या कमी रह गई यार, कमेंट करके बताया करो भाई। और वीडियो को भाई रोज़ पूरा देखा करो, पूरा मतलब वीडियो आपको डेली करंट अफेयर की वीडियो आपको डेली मिलेगी, हिंदी की वीडियो भी आपको आज से डेली मिलनी स्टार्ट हो गई है, और जीके जीएस की भी वीडियो आपको आज मिल जाएगी भाई। तो भाई कहीं ना कहीं हम जितनी मेहनत कर रहे हैं उसका भैया हमें फल मिलना चाहिए, ताकि हमें और मेहनत करने में ज़्यादा अच्छा लगे, ठीक है भाई। आपको जो कंटेंट दिया जा रहा है यूट्यूब पर आप पढ़कर देख लीजिए, वह सबसे बेस्ट कंटेंट दिया जा रहा है। बहुत अच्छी टीम के साथ आपको और मुलाकात कराने वाले हैं, ठीक है भाई। चलिए ठीक है, मिलते हैं कल की क्लास में। Bye bye, take care.